Cinema show में आज बात करेंगे Prabhas की फिल्म Adipurush की, जिसके ट्रेलर को लेकर चर्चा है। बताएंगे Anushka Sharma और Samantha Prabhu किस फिल्म के लिए कोलैबोरेट करने वाली हैं और Aamir Khan क्या गजनी का दूसरा पार्ट बनाने वाले हैं। सब पर बात करेंगे एक एक करके। तो चलिए शुरू करते हैं आज की खबरों का सिलसिला। डैनी विलनोव की फिल्म ड्यून के दूसरे पार्ट का ट्रेलर आ गया। टिमोथी शैलमे स्टारर ये साइंस फिक्शन मूवी तीन नवंबर को रिलीज होगी। ट्रेलर में दिख रहा है कि टिमोथी और जेंडाया दुनिया को बचाने की कोशिश कर रहे हैं। इस पार्ट में टिमोथी और जेंडाया की लव स्टोरी भी दिखाई जाएगी। मूवी तीन नवंबर को थिएटर्स में रिलीज होगी। Sonakshi Sinha की सीरीज Dahaad का ट्रेलर आ गया। सीरीज में सोनाक्षी पुलिस वाली बनी है, जो शहर में लगातार गायब हो रही महिलाओं की गुत्थी को सुलझाती दिखेंगी। Dahaad पहली इंडियन वेब सीरीज है जिसे बर्लिन इंटरनेशनल फिल्म फेस्टिवल में प्रीमियर किया गया था। इसमें सोनाक्षी के साथ Vijay Varma और gulshan devaiah भी होंगे। सोनाक्षी की ये सीरीज बारह मई से देख सकेंगे। डिज्नी प्लस हॉटस्टार की मशहूर सीरीज सिटी ऑफ ड्रीम्स के तीसरे सीजन का टीजर आ गया है। सत्ता और राजनीति की इस कहानी में इस बार कई नई कैरेक्टर्स दिखाई देंगे। अतुल कुलकर्णी, प्रिया बागपत, सचिन पिलगांवकर और एजाज खान स्टारर इस सीरीज की रिलीज डेट जल्द आएगी। यशराज एंटरटेनमेंट ने अपना अगला प्रोजेक्ट अनाउंस कर दिया है। वाई आर एफ अनुपम खेर के साथ अगली पिक्चर बनाने जा रहा है, जिसका नाम होगा विजय उनहत्तर। ये कहानी उनहत्तर साल के वृद्ध की होगी जो ट्राइथलॉन में पार्टिसिपेट करना चाहता है और उसके लिए तैयारी करता है। फिल्म का फर्स्ट एनिमेटेड पोस्टर भी रिलीज किया गया है। मूवी को अक्षय रॉय डायरेक्ट करेंगे, जो इससे पहले मेरी प्यारी बिंदु डायरेक्ट कर चुके हैं। लाल सिंह चड्ढा के बाद Aamir Khan कुछ दिनों के ब्रेक पर चल रहे हैं। खबर है कि वो जल्द ही Ghajini 2 पर काम शुरू करेंगे। पीपिंग मून की रिपोर्ट के मुताबिक बीते दिनों Aamir Khan हैदराबाद गए थे, जहां उन्होंने तेलुगु प्रोड्यूसर Allu Aravind से मुलाकात की। उनकी मुलाकात उनके आने वाले प्रोजेक्ट को लेकर थी। इन प्रोजेक्ट्स में एक नाम था Ghajini 2 का। हालांकि इसे लेकर अभी तक कोई ऑफिशियल कंफर्मेशन नहीं आई है। जिमी शेरगिल और अभिमन्यु सिंह की फिल्म आजम का ट्रेलर आ गया। मुंबई अंडरवर्ल्ड की इस कहानी में तगड़ा एक्शन दिखाई देगा। श्रवण तिवारी के डायरेक्शन में बनी इस फिल्म को उन्नीस मई से थिएटर्स में देख सकेंगे। Mani Ratnam की film P S two box office पर तगड़ी कमाई कर रही है। फिल्म ने बुधवार को करीब आठ करोड़ रुपए कमाए। इंडिया में इसने एक सौ बाईस दशमलव दो पाँच करोड़ रुपए का बिजनेस कर लिया। वहीं वर्ल्ड वाइड फिल्म ने दो सौ पचास करोड़ रुपए कमा लिए हैं। Vidyut Jammwal की film I B seven one बारह मई को रिलीज होने वाली है। विद्युत ने बताया कि इसके बाद वो एक तगड़ी एक्शन स्पोर्ट्स ड्रामा फिल्म में दिखाई देने वाले हैं, जिसका नाम होगा क्रैक। पिंक विला को दिए इंटरव्यू में विद्युत ने बताया कि ये इंडिया में बनने वाली अलग तरह की स्पोर्ट्स ड्रामा फिल्म होगी, जिसकी शूटिंग साठ परसेंट तक पूरी हो चुकी है। इसमें उनके साथ जैकलीन और अर्जुन रामपाल भी होंगे। Prabhas की फिल्म Adipurush का ट्रेलर ग्रैंड स्केल पर लॉन्च करने की तैयारी चल रही है। इंडिया टुडे की रिपोर्ट के मुताबिक नौ मई को फिल्म का ट्रेलर सिर्फ आंध्र प्रदेश के सौ से ज्यादा थिएटर्स में रिलीज किया जाएगा। इसे नौ मई को शाम साढ़े पांच बजे रिलीज किया जाएगा।
Shahrukh Khan और Atlee की फिल्म Jawan के टीजर को लेकर खूब हो हल्ला है। मेकर्स की तरफ से Jawan और को लेकर कोई भी अपडेट नहीं आया, जिस पर जनता खफा भी है। रेड चिलीज एंटरटेनमेंट के करीब हर पोस्ट के कमेंट सेक्शन में जनता लगातार Jawan के टीजर की डिमांड कर रही है। अब रिपोर्ट्स में दावा किया जा रहा है कि इसका टीजर कल यानी पांच मई को आ सकता है। ट्रेड एक्सपर्ट्स का कहना है कि मेकर्स ये जानते हैं कि पिक्चर का काफी बज़ है, टीजर ट्रेलर देर में रिलीज भी करेंगे तो इसका कमाई पर कोई खास असर नहीं होगा। वहीं Jawan में काम करने वाली एक्ट्रेस रिद्धि डोगरा ने बताया कि मूवी में विजय और Shahrukh आमने सामने होंगे। एक यूट्यूब चैनल को इंटरव्यू देते हुए रिद्धि ने बताया कि Atlee की इस फिल्म में Shahrukh और विजय को साथ देखना अलग तरह का एक्सपीरियंस होगा। उन्होंने कहा, जिस तरह Shahrukh और विजय एक साथ काम कर रहे थे उन्हें एक स्क्रीन पर देखना बहुत मजेदार है। उनकी पावर पैक्ड परफॉर्मेंस देखकर ही मैंने Atlee से कहा था कि Jawan सुपरहिट होगी। Samantha प्रभु जल्द ही Anushka Sharma के साथ कोलैबोरेट करने जा रही हैं। बॉलीवुड हंगामा की रिपोर्ट के मुताबिक Samantha अनुष्का दोनों फीमेल सेंट्रिक फिल्म में काम करेंगे, जिसे अनुष्का के भाई डायरेक्ट करेंगे। फिलहाल ये नहीं पता चला है कि इसे थिएटर के लिए बनाया जा रहा है या ओ टी टी के लिए। प्रोड्यूसर Dil Raju ने Samantha प्रभु के साथ Shaakunatalam फिल्म बनाई थी, बड़े बजट की पैन इंडिया फिल्म जो बॉक्स ऑफिस पर बुरी पिटी, मेकर्स को करोड़ों का नुकसान हुआ। अब Dil Raju ने कहा कि Shaakunatalam के फ्लॉप होने से उन्हें बहुत बड़ा झटका लगा है। एक यूट्यूब चैनल को दिए इंटरव्यू में Dil Raju ने कहा कि उनके पच्चीस साल के करियर में ये फिल्म उनके लिए बहुत बड़ा झटका थी। उन्होंने कहा कि उनकी कैलकुलेशन गलत हो गई और फिल्म नहीं चली। तो बस ये थी आज की बड़ी खबरें। अब मुलाकात होगी कल नए एपिसोड में नई खबरों के साथ। तब तक जुड़े रहिए हमसे, देखते रहिए Lallantop Cinema. शुक्रिया।